नमस्कार दोस्तों, आपको या आपके परिवार के किसी भी सदस्य को राज्य या केंद्र शासन की pension state bank of India के माध्यम से मिल रही है तो एसबीआई के pension seva portal पे रजिस्टर करके इसके पोर्टल या इसके एंड्रॉयड ऐप की मदद से आप अपनी पेंशन से जुड़ी हर जानकारी चुटकी में ले सकते हैं। इस pension seva portal के माध्यम से पेंशनर कैलकुलेशन शीट को डाउनलोड कर सकते हैं, pension slip फॉर्म 16 को डाउनलोड कर सकते हैं, पेंशनर अपनी प्रोफाइल की डिटेल की जानकारी देख सकते हैं, अपने निवेश संबंधी जानकारी, अपने लाइफ सर्टिफिकेट की स्टेटस की जानकारी और अपनी सारी ट्रांजैक्शन स्टेटस देख सकते हैं। और भी बहुत कुछ है जो इस आपके पेंशन संबंधी समस्या का समाधान इस पोर्टल के माध्यम से हो सकता है। तो चलिए देखते हैं कि इस पोर्टल पे आप किस प्रकार से रजिस्टर करके इन सेवा का लाभ आप किस तरह से ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द कर ले, ताकि हमारे अपकमिंग वीडियो का अपडेट आपको आसानी से मिल सके।
तो इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले हमें SBI pension Seva portal open करना है। पेंशन सेवा डॉट एस बी I नाम से आप इसे ओपन कर सकते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन और लॉगिन का ऑप्शन आपको होम पेज पे मिल जाता है। आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको वो अकाउंट नंबर डालना है जिस पे हमारी पेंशन आती है, चाहे वो सर्विस पेंशन हो या फैमिली पेंशन हो। देन जो हमारा पीपीओ नंबर होता है उसका डेट ऑफ बर्थ भी हमें यहाँ टाइप करना है। देन हमें कैप्चा जो दिया हुआ है वो सॉल्व करना है। ये तीनों चीज़ इंटर करने के बाद जैसे ही हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे, हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल पे जो हमारे बैंक से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पे ओटीपी आ जाता है। अगर हमारा वो पेंशन पीपीओ एक्टिव होता है इस एसबीआई के पोर्टल पे, तभी हमारे उस मोबाइल नंबर पे ये ओटीपी जाता है। तो उस ओटीपी को हम यहाँ पर इंटर करेंगे। देन हमें नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पर हमें अपना सबसे पहले यूज़र आईडी क्रिएट करना है। तो आपको देखना है कि यहाँ अपना यूज़र आईडी की जो लेंथ होगी वो ज़्यादा लेंथी नहीं करना है। मिनिमम आपको फाइव अल्फ़ा न्यूमेरिकल करेक्टर और मैक्सिमम सेवन करेक्टर आपको, जिसमें डिजिट और अल्फ़ाबेट दोनों शामिल है, वो आपको यहाँ पर बनाना है। इसी तरह आपको न्यू पासवर्ड और अपना कंफर्म पासवर्ड भी यहाँ क्रिएट कर लेना है, अल्फ़ा न्यूमेरिकल विथ आपको स्पेशल करेक्टर। देन आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ से चूज़ करना है और उसका आंसर आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। फिलअप करने के बाद आप रजिस्टर हो जाते हैं, आपकी यूज़र आईडी क्रिएट हो जाती है। उसके बाद जब सबसे पहले आप यहाँ पर लॉगिन होते हैं तो कुछ आपको निर्देश दिए जाते हैं, डूज एंड डोंट्स, क्या चीज़ों का आपको ध्यान देना है। आपको यहाँ पर लिखा हुआ कि आपको पासवर्ड रेगुलरली चेक करना है। अगर आपने एंड्रॉयड ऐप पे क्रिएट किया है तो उसका पिन सिक्योर रखना है। बाकी भी जो निर्देश होंगे आप पढ़ लेंगे। कुछ इस तरह से आपका ये पोर्टल यहाँ पर लॉगिन हो जाता है। लास्ट पेंशन डिटेल आपको यहाँ पर सबसे पहले होम पेज पे दिखाई देती है। आपका यूज़र नेम यहाँ से आप अपना पासवर्ड अगर चाहे तो चेंज कर सकते हैं। वापस से हम डैशबोर्ड पे आते हैं तो यहाँ पर जैसे कि हमने बताया कि आपकी जो लास्ट पेंशन डिटेल है वो दिखाई देती है। प्रोफाइल डिटेल में आपकी जो भी डिटेल होती है, यहाँ name, gender, date of birth, साथ में यहाँ पर आपका जो पेंशन का स्टेटस है वो दिखाई देता है। अगर आपकी पेंशन रेगुलर है तो जहाँ पर हमारा माउस का कर्सर है येलो वाला, वहाँ पर आपका स्टेटस यहाँ एक्टिव दिखाई देगा। इन केस अगर रुकी हुई है तो वो सस्पेंडेड दिखाई देगा। अब आप यहाँ पर जो pension slip वाले ऑप्शन में आप अपना पीपीओ चूज़ करेंगे, देन आपको जिस भी मंथ का अपना pension slip डाउनलोड करनी है और उसका ईयर चूज़ करके आप कुछ इस तरह से यहाँ पर अपनी पूरी पेंशन की डिटेल देख सकते हैं और चाहे तो इसे पीडीएफ में डाउनलोड कर सकते हैं या प्रिंट आउट इसका ले सकते हैं। और ईयरली भी आप यहाँ चूज़ करके कब से कब तक आपकी जो ये pension slip आपको चाहिए वो आप यहाँ चूज़ करके व्यू करके देख सकते हैं या फिर और डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक इसी तरह ट्रांजैक्शनल डिटेल में आप पेंशन से रिलेटेड आपके पीपीओ पे जो भी ट्रांजैक्शन हुए हैं वो आप ट्रांजैक्शन टाइप में ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट करके और किस ईयर का आपको ट्रांजैक्शन डिटेल चाहिए वो आप यहाँ से देख सकते हैं। इन्वेस्टमेंट डिटेल में अगर आपका कोई भी फाइनेंशियल ईयर का इन्वेस्टमेंट देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसे जनरेट कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ कॉपी भी डाउनलोड हो जाती है। फॉर्म 16 आपको आईटीआर फिल करने में हेल्प करता है, तो ये भी आप यहाँ फाइनेंशियल ईयर चूज़ करेंगे और आपकी जो पीडीएफ कॉपी डाउनलोड हो जाती है, जो आप यहाँ से इसे एक्सेस करके इसे ओपन करके इसका आप प्रिंट आउट ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो सर्टिफिकेट डिटेल है, हमारा जो लाइफ सर्टिफिकेट है, आप पीपीओ को चूज़ करेंगे तो हमारा लाइफ सर्टिफिकेट एक्टिव है या एक्सपायर है वो आप देख सकते हैं और कब तक वैलिडेट है, वैलिड है, आपको कब वापस से जो लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट करना है ब्रांच में या ऑनलाइन आप सबमिट कर सकते हैं, तो यहाँ से आप इसकी वैलिडिटी देख सकते हैं। आप अपने एरियर का कैलकुलेशन भी यहाँ देख सकते हैं और जो भी एरिया टाइप हो वो आप यहाँ से सेलेक्ट करके पीडीएफ फॉर्मेट या एक्सेल के फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। pension loan से संबंधित कुछ ये एक लिंक है, यहाँ आप अपना लोन से संबंधित डिटेल देख सकते हैं। फीडबैक का भी ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है। आप इसके एंड्रॉयड ऐप का भी यूज इसी यूज़र आईडी पासवर्ड से कर सकते हैं।
तो दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमारे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलें। और फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।